मत्वा जन्पत के थाना रिफाइनरी छेत्र के अंतरगद बाज चौकी के प्रभारी अंकित कुमार की बुधबार की सुबह ड्यूटी जाते समय चौकी परिसर की बात्रूम में फिसल कर गिर जाने से मौत हो गई उनके सिर में गंभीर चोटे आई थी वह मौल लूप से मेरट के करनावल के रहने वाले थे बाज चौकी पर अंकित कुमार करीब साथ महां से तैनाद थे उनकी म्रत्यू से बिभाग में शोक की लहर दोड़ गई है वहीं जानकारी के अनुसार मौल लूप से मेरट जिले के थाना सुरूरपुर छेत्र के पथोली निवासी 36 वर्सी अंकित कुमार बीते 7 महां से वह रिफाइनेरी थाने की बाज चौकी पर प्रभारी के पत पर तैनाद थे वहीं चौकी परिसर में बने आबास में रहते थे बुदबार की सुबह करीब साड़े नौ बजे वहीं डूटी पर जाने के लिए निकले कि चौकी परिसर में पैर फिसल जाने से नीचे गिर गए इससे उनके सिर में गंभीर चोटे आ गई ततकाल उन्हें टाउंशिप इस्थिस सूपर स्पैसिलिटी होस्पिटल लाए गया जहां चिकेस्टकों ने उनको में घोसित कर दिया अंकित कुमार 2015 बैच के दरोगा थे उनकी म्रत्यू की खबर मिलते ही महक में में शोक की लहर दोड़ गई स्पिशलिस कुमार पांडे समयत अने कदिकारी मौके पर पहुच गए अंकित कुमार के परिजनों को घटना की जानकारी दे दी गई है मिलतक चोकी प्रभारी के एक बेटा और एक बेटी है दो महिने की बेटी स्पेसल चाइल्ड है बताया जाता है कि अंकित पिछले एक महीने से पैर में दर्द की समस्या से परिशान थे जिसका वह इलाज करा रहे थे जिसने भी उनकी मिलत्यों की खबर सुने वह शोका कुल हो उठा है